सामने आपको रहें काये कारवाई शुरूब तो कि नमस्कार मैं जब मोन शास्त्री आपका प्रभु मिलन ध्यान योग साधना अश्रम ठेड़ पुरा बद्धी के विए में आपका स्वालत करता हूँ तो लोगों के बहुत से प्रशने हैं कि योग की शुरुवात कैसे करें तो योग की शुरुवात के लिए सबसे पहले आप इस परकार हाथ चोड़ करके बजरासन लगाए और बजरासन में ओम और इस परकार से ओम का उचारण करने के बाद बालासन में जाएं अपना पेठ यहां लगाएं और इस परकार से थोड़ी देर रुपे गायत्तिरी मंतर का जाप करते हुए सांस ले और गायत्तिरी मंतर का जाप करते हुए सांस छोड़े धीरे धीरे वापेश अब हम थोड़ा सा यहां पर शशान आशन की उचलेंगे इससे चेहरे के सुंदरता बढ़ती है और इसके वीज में एक हाथ का गया यह हो और इसे पीठ लंबी करते हुए आगे जाना है यह सांस लंबा गहरा लेना और छोड़ना थोड़ी दिर इसमें ठहरना है रुकना है थोड़ी दिर यहां से धीर धीर वाप्पेस अब यहां से हम इस पूजिशन में आएं और दुनों हाथ यूँ जूड़ करके उस्टू रासन सांस लेते हुए पीछे जाएंगे सांस छोड़ते हुए आगे दूसरा इसका प्रकार है अपने हाथ धीर के उपर यूँ सांस लेते हुए पीछे धीरे धीरे आप शरीय के सार्थ जबर्दस्ती नहीं करने है स्थिरम सुखम आसनम पहला सुत्र है स्थिर्टा सुख वही आसन है और संबब हो तो हाथ यूँ और अपने एडिया यूँ पुर्ड़े है नहीं तो कोई बात नहीं है ऐसे नॉर्मल सांस लेते हैं चाती के रोख खतम हार्ट अटेक की संभावना बड़ी कम चेहरे की सुंद्रता गले का रोख खतम थायर्ड खतम थोड़ी देर रुके हर आसन में कम से कम दस पंद्रा बीस सेगेंड रुकना है दिर दिर भपेश और फिर से हम ऐसे आदर के सशांक आशन में चले जाएं आराम पूरा लाव लेना है लंबे गहरे सांस अब यहां से हम घोटक आसन की स्थिपी में कमर दर्द के लिए जो हमें आसन कर रहे हैं कमर दर्द के लिए बहुत ज़्यादा लाव कारी है अब हम दाया पैर उठाएंगे यूँ और बाएं हाथ से पकड़ लेंगे इस प्रकार गर्दन सीधी लंबा गहरा सांस हो सके तो गायतिरी मंत्र का जाप करें सांस लेते समय एक बार गायतिरी मंत्र छोड़ते समय दोगा ठहरना यासन में जब तक ठहर हो गए नहीं तब तक लाब नहीं मिलेगा और गलत नहीं करना और नहां हानी हो चकती है अब हम दूसरा पाउंठ आएंगे स्थिर्ता घोड़े की तरह पीठ मजबूत कभी कमर दर्द नहीं कभी पीठ की दर्द नहीं लंबा और गहरा सांस दिर दिरे वाफ़ेश अब यहां से हम अदो मुक्सवान आसन में जाएंगे यह दोनों अपने घुटने नी बैंड करके इस पुजिशन में आएं सर जमीन पर और यहां से अपने धिर धिरे पाउं सी देख आएं जिदनी पीठ लंबी होगी उतना आप ज़्यादा गरदन जमीन की ओड़ेश यहां रुकना है कम से कम आधा मिनट जल्दी नहीं करने जल्दी करोगे तो नुकसान पाऊगे ठैरोगे तो लाब आँखों की रोशनी बढ़ेगी बाल जड़ने की समस्या खतम आँखों के काले घिरे ठीक होंगे चैरे के सुंदर का बड़ेगी पर तब जब इसमें रुको होगी तब रुकना ज़रूरी है और जितनी पीठ लंबी होगी उतना आप ज्यादा रहेगा कि में आप बैंड भी कर सकते हैं अब यहां से फिर हम सशांक आशन में जाएंगे कि यह फिर उसका लाब लेंगे और यहां से धिर धिरे वापेस तो यह योग की शुरुआत हैं सुबा उठकर के इस परकार से हाथ चलाना या जल्दी जल्दी करना यह नुकसान देता है इस परकार से शुरुआत करें और फिर अन्त में ओम काजाब लंबा गहरा सांस ओम अगर आप रोज अपने को इतना समय भी देंगे आपको लाब की गैरेंटी है आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें प्यारे मोहन हरे कृष्णा हमारा यूट्यूब चैनल है उसे सब्सक्राइब करें हरे कृष्णा